हेलो फ्रेंड्स, Examdwar चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे Blind फेडरेशन केस की। जो Blind फेडरेशन केस है, जो चौरानवे हज़ार शिक्षक बहाली का मामला है, उस पर Blind फेडरेशन द्वारा केस किया गया है चार परसेंट आरक्षण को लेकर। उसके लेकर आज 28 मई को एक सुनवाई होनी थी। आपको मैं बताता था, चलो आप ये देख सकते हैं नोटिस। ये कुछ दिन पहले सभी छात्रों, शिक्षक अभ्यर्थी जितने हैं उन सभी के द्वारा ट्विटर कैंपेन चलाया गया और उसके बाद 27 तारीख को ये नोटिस निकाला गया। ये आप नोटिस देख सकते हैं, 27 तारीख को ये नोटिस निकाला गया और सरकार ने स्पेशल मेंशनिंग कराई इस केस की, Blind फेडरेशन केस की स्पेशल मेंशनिंग कराई और उसके बाद कोर्ट ने इसे स्वीकार भी किया है, एक्सेप्ट भी किया और 27 तारीख को कोर्ट ने स्पेशल नोटिस निकालकर 28 को इसकी सुनवाई, यानी आज की डेट की 28 को इसकी सुनवाई करने के लिए समय दिया था, लेकिन किसी कारणवश आज ये सुनवाई पूरी नहीं हो सकती। 28 को Blind फेडरेशन केस उनचास चौहत्तर जो है 2020 की सुनवाई पूरी नहीं हो सकी और इसकी अगली सुनवाई की तारीख दे दी गई है और वो कब हुई है तो वो, वो दी गई है 31 मई को इसकी अगली सुनवाई होगी। कब? 31 मई को। चलिए मैं आपको यही बता रहा था कि Blind फेडरेशन केस की अगली सुनवाई 28 मई को आज सुनवाई थी, लेकिन किसी कारणवश ये पूरी नहीं हो सकी और कोर्ट ने इसको 31 मई का आदेश दे दिया है, 31 मई को फिर से सुनवाई की। तो चलिए देखते हैं फिर से अब 31 मई को क्या होगा। ये हालांकि आज सभी जितने भी शिक्षक अभ्यर्थी है वो सभी आज आस लगाए हुए थे कि इस पर फाइनल डिसीजन आ जाएगा, कुछ बहुत ही बढ़िया होगा, लेकिन 31 मई को अब सुनवाई होगी तो इंतज़ार तो फिर से बढ़ गया थोड़ा सा 31 मई तक का। चूँकि ये Blind फेडरेशन का केस, हालांकि सरकार ने कह दिया कि वो 4% आरक्षण को लेकर पूरी तरह से तैयार है और वो आरक्षण देने के मूड में है, यानी आरक्षण दे दिया जाएगा। तो इस पर अब कोई पेच फंसता नहीं दिख रहा था, लेकिन अब 31 मई को सुनवाई होगी, फिर क्या होता है वो उस दिन पता चलेगा। आज अगर सुनवाई पूरी हो जाती उसके बाद ये फाइनल हो जाता केस, अगर इस कोर्ट अगर स्टे हटा देता नियुक्ति से, तो छठे चरण की बहाली पूरी होने के बाद फिर जो रिजल्ट आया था एस टी टी 2019 की, उसके सातवें चरण की भी नियुक्ति की संभावना पूरी बन जाती। हालांकि सातवें चरण की नियुक्ति तब होगी जब एस टी टी के तीन विषय का रिजल्ट अभी जारी किया जाएगा। तो चलिए इकतीस तारीख का, 31 मई का इंतजार करते हैं, उस दिन कोर्ट क्या फैसला करती है। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, Examdwar चैनल को। चलिए जय हिंद जय भारत।